दोस्तों आज आपको वीडियो लेकर आया हूं गाड़ी रिपियर करने की ये गाड़ी चार्जेबल है ये रिमोट से रिमोट कंट्रोल से चलती है और चार्ज होती है एक दो गंटे चार्ज गरने बाद चलू हो जाती है दोस्तों इसमें दिक्कत ये आ रही है ना तो ये च यह चार्ज होते हैं चार्ज होने के बाद गाड़ी चलती है तो दोस्तों आगे वीडियो में बने रहे हैं वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो वीडियो को आगर स्टार्ट करते हैं गाड़ी को हम खोल लेते हैं यहां से गाड़ी के अंदर चार पेज लगे हुए है इनको खोल लेते हैं दोस्तों गाड़ी हमारी खुल चुकी है यह देखो अंदर से यह गाड़ी है हमारी यह अंदर इसके अंदर दो मोटर लेगी हुए दो कि है दो कि मोटर लेगी हुए को यह यह cœur लेगी हुए और एक मोटर लेगी हुए aired यह रिवस फारओट के लिए है और यह हमारी यह उसके लिए है खुडिक różंगे के लिए यह अगली मोटर है पीके लिए इस स्ट्रिंग काम करती है तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों अब है इसके हम चौक कर लेते हैं यहां से इसको चार्ज का पॉइंट एक चार्ज study लगा हुआ है बोड़ के अंदर यह मैं आपको दिखाऎे था हूं यह डिखी क्या दिशना ना 夠ड़ Natomiast अब इसको यहां मैं आपको दिखा देता हूं यहां से यहां लगा देते हैं यहां से अब इसको चेक करेंगे हमारा मल्टी मीटर है त्रड़ अच्छ नेक्टिव पॉइंट एफ पोउटिव दोस्तों बाद त्रड़ थीक काम कर रहा हुआ यहां से चार्जर सही काम पर रहा है बागी चार्ज इसका चल नहीं रहा है और दोस्तों आगे इसमें आगे चेक कर लेता है इसमें आगे दिक्कर क्या है यहां से यह हमारा on off switch है यह इनका दूसरा point है जो यहां से board के लिए supply देगा यहां से इस switch को हम on कर लेते हैं यहां से इसको on कर लिया अब चेक कर लेते हैं यह ground हो गया इसका और यह positive हो गया सुच का और यह black side का point दूसरा positive हो गया यह यहां से यहां से आ गया इसके अंदर plate के अंदर यहां भी ठीक है voltage आ रहे हैं यहां से यहां से supply नहीं आ रही है दीए दोस्तों यहां से supply आ रही है यहां से यहां से supply नहीं आ रही कि तो अब इसमें हम चेक कर लेते हैं दोस्तों कि आगर सफलाई के लिए किया लगा हुआ यह इसके अंदर रिजिटेंस लेकी हुई है यह रिजिटेंस काम नहीं कर लिए तो इसको हम एक बार प्रेस्टेंस को डारेक्ट कर लेते हैं यहां से उसके बाद आगे चेक करने ये टार लेनी है कि एक सिर्फिध त फ्यूज को डारेक्ट करेंगे इस फ्यूज को डारेक्ट कर देंगे यहां से देखें बिल्कुल बरीकता रहा है यहां से इसको हम डारेक्ट करेंगे हम लिक हम बारेक्ग कर दे हो हां से लाँ कर देंगे लिस दो मुतम है यहां से आय। कि यहां से हमने इसको डार्ट कर दिया दोस्तों अब इसको पैक करके वाद चेक कर लेते हैं गाड़ी चालू हुई है या नहीं हुई है यह इसका रिमोड कंट्रोलर है अब यहां से हम इसको चेक करें गाड़ी चालू होगी है यह देखे यह इसके स्ट्रिंग और लव काम करेंगा यह देखे यह देखे इसके लाइट को जल गए यह देखे यह देखें यह देखेंगा वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों फाइनली गाड़ी तयार हो चुकी है अब देखना दोस्तों आपको प्रभाएं के बंद को अथे देखो आज आपके लिए में गाड़ी लेकर आया हूं यह गाड़ी आपको रिपीर करके दिखाऊंगा और सिखाऊंगा कि ये गाड़ी चल नहीं रही है और चार्ज नहीं हो रही है तो इसको देखते हैं यहां से खोल करके इसके अंदर सेल लगे हुए हैं चार्ज सेल लगे हुए हैं ये चारू सेल इसके चार्ज नहीं हो रहे हैं ये देखने, पढ़ेंगे, खोल करके पीछ चार्ज कैसे होगे अны जो टोस्तो गाड़ी हमने तियार कर दिया कर दी है अब देखो आपको चला के दिखा देता ये चल گाड़ी हमारी cinq adding चार्जिंग उसा यह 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 हां सा आगे- में- पीजह आरे है यह किड़के खुल रहे हैं यह बंद हो रहे हैं ठीक है दोस्तों गाड़ी हमारी ओके हो गी यह पीछे हो रही है यह चार्ज कम है इसलिए थोड़ी इजले हैं इजले हैं इजले हैं अबने हुआ इसनुन हैं